Hello everyone, welcome to JRFAdda और मैं हूं आपके एजुकेटर रचना अग्रवाल। सो, आप जो है आप स्क्रीन पे देख सकते हैं हमारे साथ है जेआरएफ होल्डर याशिका और इन्होंने एजुकेशन में जेआरएफ क्रैक किया है इस बार। और चलिए अब हम जानते हैं इनसे इनकी स्ट्रैटेजी। पहले तो इनके बारे में समझेंगे कि आखिर इनका बैकग्राउंड क्या है। So Yashika, welcome to this our session. तो आपसे जो है हमें बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें पता चलेगी, क्योंकि देखिए मोटिवेशन की ज़रूरत ना हमारे स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा है अभी। तो आपका जो जर्नी रहा है वो I hope in लोगों को हेल्प करेगा। तो यस, आपसे स्टार्ट करते हैं। Over to you Yashika.
Thank you so much Rachna ma'am. मेरा नाम याशिका टाक है। Uh, मेरा एजुकेशनल बैकग्राउंड जो है वो मैंने बी कॉम एम कॉम किया था, then B Ed and then M Ed. In the year 2020, uh, 2021 मैंने एम एड अपना कंप्लीट कर लिया था। While pursuing my M Ed in the year 2019 I had qualified GSET, and then uh, in the year 2020 नवंबर के दौरान I had qualified my UGC NET, and then uh, I got the degree of MEd, and after that only I got a job at my local place, that is Adipur Kutch. Uh, uh, I worked over there for uh, 6 months and then I got a break from a state university of Gujarat, that is um, the Maharaja Sayajirao University. And uh, at there I worked for uh, one and a half year as an assistant professor. Uh, at that time also I was uh, aspiring for JRF, but uh, हम जो है जब वर्क करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा पूरा एनर्जी उसके अंदर चला जाता है, उस वर्क कल्चर के साथ एडजस्ट करने में चला जाता है, उस वर्क वर्क कल्चर में रहने के साथ साथ अपना परफॉर्मेंस देने में भी चला जाता है। सो, कहीं ना कहीं मैं भी वहां पे थोड़ी डाइवर्ट हो गई थी। बट then जैसे कि हमारे मैम हैं, वो उन्होंने अपना जेआरएफ क्वालिफाई किया, उनकी स्टोरी मैंने सुनी। Being a mother she qualified her JRF. उनका लास्ट कुछ स्टेज ही था, उनकी एज जाने वाली थी, एंड then उन्होंने कैसे कैसे करके, so that motivated me, that encouraged me, and मैंने सोचा uh, कि फ्रॉम फर्स्ट जनवरी ये मेरा रेजोल्यूशन था कि this year by hook or by crook I want JRF, and so I started the journey from first January. मैंने uh, सारे यूट्यूब्स के जितने भी एजुकेटर्स थे उनके सारे वीडियोस देखे, मुझे थोड़ा सा गाइडलाइन मिला। Then रचना मैम की क्लासेस के बारे में पता चला, मैंने उनको फॉलो करना चालू किया। उनका इंडियन लॉजिक, उनकी इंडियन फिलोसॉफी, उनके एजुकेशन की क्लासेस, सब ने मुझे बहुत मोटिवेट किया। मैंने बोला मैम इतना अच्छा समझाते हैं, तो कहीं ना कहीं मेरे को मैम की पेड क्लासेस भी ले लेनी चाहिए, क्योंकि फेब्रुवरी अटेम्प्ट में मेरा कुछ मार्क्स से रह गया था। सो, फिर मैंने डिसाइड किया कि मैं मैम की पेड क्लासेस लूँ। एंड पेड क्लासेस में तभी भी I was working, तो मैं नहीं बैठ पाती थी, वन आवर भी मैं नहीं दे पाती थी। But, uh, then on fourth of May I left my job, and from fourth of May to nineteenth of June I worked hard. ठीक है, दिन रात एक कर दिया था, मैम की क्लासेस देखी, पीवाईक्यू सॉल्व किए, मॉक टेस्ट दिए, एंड ऐसे ऐसे करके मैंने कैसे भी करके इस बार जेआरएफ लेने की कोशिश की। So I it thank you so much Rachna ma'am, thank you so much Aditi ma'am, thank you so much Shiv sir. आपकी मैराथन क्लासेस, आपके बैक बेंचर क्लासेस, आपके paid classes, every classes help me a lot. Thank you so much, thank you so much.
Yashika, मैं आपको जानती भी हूँ क्योंकि आप इतने हार्डवर्किंग हो, मतलब ये मानना पड़ेगा कि लोग कितने एक्सक्यूजेस देते हैं कि हम मैम टाइम नहीं निकल पा, निकल पा, निकाल पाते हैं, लेकिन आपको देखिए आप जॉब करते हुए और ये जॉब करते हुए फिर आप नेट निकाले हो, दो बार नेट निकाले, जेआरएफ नहीं निकल रहा था, फिर भी आपका कभी भी, आप कभी डीमोटिवेट नहीं हुए। मुझसे आपसे, आपसे कई बार बात भी हुई इस बारे में, लेकिन हमेशा आप मोटिवेटेड रहते थे कि नहीं मुझे जेआरएफ चाहिए। तो मैं अपने स्टूडेंट्स को भी यही बताऊंगी कि प्लीज़ डीमोटिवेट मत होना, ये बहुत बड़ी स्टोरी है कि जॉब के साथ साथ आप जेआरएफ क्रैक कर ही दिया आपने आखिरकार और अपने सपनों को पा रहे हैं। अच्छा याशिका, बच्चे अक्सर पूछते हैं कि, अ, क्योंकि इस बार, अ, कट ऑफ लो गया है, कारण तो ऑब्वियसली यही है कि पेपर वन बहुत टफ आया, पेपर वन का डिफिकल्टी लेवल बढ़ गया है और हमारे एजुकेशन वाले जो बच्चे हैं वो पेपर वन को जो है ना थोड़ा सा लाइटली लेते हैं या फिर या तो पढ़ते नहीं है, I don't know, reason यही होगा। तो आप मुझे ये बताइए कि पेपर वन की तैयारी आपने कैसे की?
बेसिकली हम एजुकेशन बैकग्राउंड से है, तो हमारे uh, जो यूनिट्स हैं, जैसे कि टीचिंग एप्टीट्यूड वो हमारा स्ट्रांग रहता है, रिसर्च एप्टीट्यूड वो हमारा स्ट्रांग रहता है, एंड हायर एजुकेशन, कहीं ना कहीं ये तीन, और कम्युनिकेशन भी थोड़ा कॉन्टेम्प्रेरी टॉपिक है जो हमको टच कर लेता है। तो ये चार uh, जो यूनिट्स थे वो मुझे थोड़े बहुत आते थे, बट मैंने कहाँ पे मेहनत की, आईसीटी में। मैम की मैंने सारी क्लासेस देखी है, अदिति मैम की मैंने सारी पेड क्लासेस भी देखी है एंड बैक बेंचर की क्लासेस भी मैंने देखी, वो जो जो नाइन थर्टी को शेड्यूल करते थे, नाइन या नाइन थर्टी को।
हाँ।
Then शिव सर की मैंने पीपल पॉलिटी एनवायरनमेंट की क्लासेस, मैराथन सब कुछ अटेंड किया, मैंने अच्छे से नोट्स बनाए, कन्वेंशंस, सबमिट्स, सब कुछ उसके रिलेटेड हर एक डिटेल मैंने अच्छे से लिखी। फैक्चुअल uh, चीजें थी तो मैंने उसको थोड़ा स्ट्रैटेजी uh, बना के ही लिखने की कोशिश की कि ये मुझे याद रह, रह पाए।
Then coming to logical reasoning, तो लॉजिकल रीजनिंग की अगेन मैंने मैम की क्लास, अदिति मैम की क्लास, जहां पे मैम ने स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन बहुत अच्छे से समझाया था, not only in paid batch but YouTube batch also. Ma'am हमेशा अपना होल हार्टेडली uh, पढ़ाते हैं, यहाँ पे भी हो या पेड क्लासेस में हो। So thank you so much ma'am. Then coming to Indian logic, तो रचना मैम का इंडियन लॉजिक तो बहुत फेमस हो गया है। मैम आप इंडियन, आप अब मास्टर्स करिए फिलोसॉफी में मैम, बहुत अच्छा है आपका इंडियन लॉजिक पे ग्रिप।
हाँ, मुझे भी यही लग रहा है, यही करना पड़ेगा। <laughs> अच्छा ये बताइए डेटा इंटरप्रिटेशन को कैसे किया आपने?
डेटा इंटरप्रिटेशन मैंने uh, उसको कंटिन्यूअस ही रखा, जैसे आप बोलते थे कि DI and RC are the marks fetching you know components of our paper.
हाँ।
So मैंने उस पे कॉन्स्टेंटली रेगुलरली कंसिस्टेंसी के साथ उसको सॉल्व करने की रखी थी। One hour I was always giving, giving to this DI and RC. DI में I used to refer some books, PYQs, even MBA के जो बुक्स आते हैं एंट्रेंस uh, एग्जाम्स के, उसके, उन, उनके भी जो भी होते थे वो मैंने सॉल्व किए।
हाँ, हाँ, हाँ।
सो
मतलब आप रेगुलर थे। मेन यही है कि डीआई और आरसी जो है हर रोज लगाना, क्योंकि मैं भी यही चीज़ बोलती हूँ बच्चों को कि मैथमेटिक्स ऐसी चीज़ है जो रेगुलर अगर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपको धोखा दे देगा एग्जाम में। बिल्कुल याशिका, एकदम मतलब बच्चों के सीखने लायक बातें आपने बोली हैं, जो चीज़ें बोली हैं। और अच्छा, पेपर टू तो हमारा एजुकेशन है तो स्ट्रांग रहता ही है, क्योंकि मास्टर्स करते हैं हम लोग और बस रेगुलरली पढ़ते रहे। अच्छा याशिका जी, ये बताइए कि आपने नोट्स बनाने का कोई आपकी स्ट्रैटेजी है या रिवीजन करने का? जैसे बच्चे क्या बोलते हैं, भूल जाते हैं मैम हम, उनकी एक ये सबसे बड़ी दिक्कत होती है कि मैम भूल जाते हैं, तो आप कुछ उसमें अपनी स्ट्रैटेजी बता सकते हैं तो शेयर कर सकते
यस, सो क्लास देखने के बाद मैं सबसे पहला काम यही करती थी, नोट मेकिंग। पीडीएफ डाउनलोड नहीं करती थी, नोट मेकिंग करती थी। उसको इस तरह से लिखती थी कि मुझे लास्ट मिनट रिवीजन पे वो काम आए, कि मैं अगर उसको लास्ट मिनट रिवाइज भी करूंगी तो मुझे वो समझ में आ जाएगा। मैम ने जैसे बोला कि डिफरेंट डिफरेंट पेन का यूज करो, हाईलाइट करो, तो मैंने वैसे वैसे चीजों को किया था। सब कुछ मैम जैसे बोलते थे मैंने वो चीज फॉलो की, निमोनिक्स बनाओ वो भी मैंने किए। कहीं कहीं पे कॉन्सेप्ट को स्टोरी की तरह याद रखा कि ऐसा हुआ था, then ऐसा हुआ था, then ऐसा हुआ, ठीक है। जहाँ पे आ, ये पीपल पॉलिटी इन एनवायरनमेंट में यही सब जो चीजें हैं वो मैंने स्टोरी की तरह याद रखी। एसडीजी, एमडीजी गोल्स वो सब मैंने इसी तरह से याद रखे थे।
हैं। बिल्कुल।
So strategy in the sense कि यही था कि uh, यही करना चाहिए।
हाँ, मतलब आप एक तो नोट्स जो है जैसे कहीं कहीं पे मत लिख दीजिए, एक अच्छा सा होना चाहिए जहाँ जब आपको रिवीजन करो तो आपको काम आएगा। And then people development environment हुआ, जैसे हमारे एजुकेशन में जो फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है वो आपने स्टोरी की तरह जो है याद करना ज़्यादा पसंद किया, निमोनिक्स की तरह। बिल्कुल यही। अच्छा याशिका जी, ये बताइए कि आपका फ्यूचर आप क्या देख रहे हैं अभी? जेआरएफ आपका क्रैक हो गया है और आपको तो एक्सपीरियंस भी है इवन पढ़ाने का कॉलेज में, तो अभी आप क्या सोच रहे हैं आगे?
अब हम यही सोच रहे हैं कि किसी अच्छे गाइड के साथ अच्छी जगह से पीएचडी परस्यू करना चालू करें, <laughs> रजिस्टर करें अपने आप को। एंड uh, मुझे मैं जो है अदर फेलोमेट्स जो हैं मेरे, जो अभी who are aspiring for JRF, मैं उनको यही सजेस्ट करूँगी कि प्लीज don't get disheartened, ठीक है? अप्स एंड डाउन्स आएँगे, trust yourself, believe yourself, one day you will succeed, ठीक है? सो uh, मेहनत करते रहो, अपने आप पे विश्वास करते रहो, कंसिस्टेंसी के साथ, डेडिकेशन के साथ हार्ड वर्क करो, क्योंकि हार्ड वर्क के साथ लक साथ में हमेशा चलता है। So yes, this is
Thank you so much, thank you so much Yashika. And I hope हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, स्पेशली एजुकेशन वाले जो बच्चे हैं, उनको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा इस इंटरव्यू से। एंड एंड इवन आप याशिका से जुड़ भी सकते हैं, uh, वो टेलीग्राम में भी जुड़ी हुई हैं, क्योंकि अभी पीएचडी करेंगी तो जो हमारे पीएचडी करने के लिए जो इच्छुक हैं, इवन ugc net qualify करने के बाद भी आप पीएचडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो वो आप लोग बिल्कुल याशिका से जुड़ सकते हैं, वो उनसे भी आपको कुछ आइडिया मिल जाएगा।
yes.
और इसी तरह से जो है सबको ऑल the best है जितने लोग एग्जाम देंगे, और हम होप करते हैं कि दिसंबर में और भी अच्छा रिजल्ट आए ताकि और बच्चे जो हैं आपसे प्रेरणा लें। ठीक है याशिका जी, चलिए, okay, so all the best for your future. And
Thank you Rachna ma'am, thank you to the JRFadda team जिनका बहुत अच्छा सपोर्ट रहा थ्रू आउट my journey. मैंने सिर्फ वन मंथ आपको फॉलो किया है एंड वन मंथ में पूरा अच्छा सा मैजिक मेरे सामने आके हो गया है। I have succeeded, तो thank you so much, thank you so much.
Yashika ji, main आपकी मेहनत थी, और मैं हमेशा बच्चों को बोलती हूँ एजुकेटर्स तो होते हैं, ठीक है, रास्ता दिखाने के लिए आपको पसंद आता है, मैच करता है, लेकिन असली मेहनत जो है ना वो एक बच्चे की ही होती है। और ये यहाँ आप जो है ना, आप बहुत बड़ा एग्जाम्पल हो कि पूरी मेहनत जो है और जो डेडिकेशन आप में था, हार नहीं मानना है वाला जो डेडिकेशन था, वो मैंने आप में देखा है, आपकी पूरी मेहनत और आज आपके सामने रिजल्ट है। तो बिल्कुल जो है हमारे जितने भी बच्चे हैं सबको यही बोलूंगी कि हार बिल्कुल नहीं मानना है और अपना हंड्रेड टेन परसेंट देना है, क्योंकि याशिका जी को भी जो हम मैंने पढ़ाया उन्होंने सबको बराबर ही पढ़ाते हैं, पर उन्होंने खुद मेहनत की, खुद एक्सप्लोर किया, खुद सब कुछ की, यार नहीं मुझे करना है। तो ये चीज़ें सब में होनी चाहिए। चलिए याशिका जी, बहुत नाइस टॉकिंग टू यू और all the best for your future.
Thank you so much, ma'am.
Thank you so much, bye.
Thank you. Thank you so much, ma'am. Bye, ma'am.